नमस्कार विद्यार्थियों, और आज हम इस वैदिक सभ्यता के दूसरे लेक्चर की शुरुआत करने जा रहे हैं। पहला पार्ट मैंने पढ़ा दिया है और ये वैदिक सभ्यता का दूसरा पार्ट है जिसको हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। ठीक है, तो इसके पहले वाले लेक्चर को आप लोग ने देखा होगा, सिंधु घाटी सभ्यता खत्म हो चुका है। जल्द ही मैं आपको बताऊंगा कि मैं उस पर ऑनलाइन ये लाइव क्लासेस जो कि टेस्ट सीरीज है वो कब लेके आ रहा हूँ, लेकिन तब तक आप उसको पढ़ते रहिए, ठीक है, ताकि आपको वो एकदम अच्छी तरह से याद हो जाए और ताकि जब मैं लाइव क्लास लूँ तो आपको टेस्ट देने में भी अच्छा लगे। ठीक है, चलिए, तो आज हम इस बात को अभी यहीं पर रोकते हुए शुरुआत करते हैं बिना समय गंवाए वैदिक सभ्यता के दूसरे पार्ट की। जो आपने पिछला लेक्चर देखा था, पिछले लेक्चर में मैंने आपको समझाया था कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद जो आर्य लोग आए, वो आर्य लोग कहाँ से आए, लोगों का क्या क्या मत है। उसमें बहुत से बच्चों ने जवाब भी दिया कि आर्य लोग जो है, जैसे मैंने पूछा था कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्यों का निवास स्थान कहाँ माना, तो बहुत से बच्चों ने जो जवाब दिया कि जो है आर्यों का निवास स्थान तिब्बत को माना था। तो ठीक है, बड़ा अच्छा लगा, सभी बच्चों ने जवाब दिया। और आज हम उस वैदिक सभ्यता को आगे बढ़ाएंगे। देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता की तरह से ये भी एक अपने आप में बड़ा लेक्चर है, तो इसको भी आराम से पढ़ते चलेंगे। और पहले ये जो मेरा हिस्ट्री का लेक्चर शुरू करने का उद्देश्य ये है कि मैं ऑब्जेक्टिव से ज़्यादा आपको सब्जेक्टिव नॉलेज दे दूं, ताकि आपकी उस चैप्टर पे, उस विषय पर कमांड हो जाए। ठीक है, तो चलिए अब हम उसी के पार्ट, हाँ, इसको देखने से पहले पार्ट वन जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि पार्ट वन मैंने पढ़ा दिया है, वैदिक सिविलाइजेशन पार्ट वन। ठीक है, और चलिए तो अब हम देखते हैं कि वैदिक ये तो आपको पहले पता कि वैदिक सभ्यता या वैदिक संस्कृति का निर्माता जो है आर्यों को माना जाता है। ठीक है, और ऋग्वेद में आर्य का उल्लेख तीन बार हुआ है, ये ध्यान रखिएगा, ऋग्वेद में आर्य शब्द का उल्लेख तीन बार हुआ है। और वेद जो है, माना जाता है कि जो भी हमें आर्यों के बारे में जानकारी मिली वो वेदों से ही मिली। और वेद, वेद का अर्थ क्या है? वेद का मतलब नॉलेज या द बुक कंटेनिंग नॉलेज। वेद का मतलब ज्ञान है, या ऐसी पुस्तक जिसमें ज्ञान का संग्रह हो उसे ही वेद कहा जाता है। प्राचीन, और ये ज्ञान कहाँ से आया? प्राचीन ऋषियों से। ये ज्ञान कहाँ से आया? प्राचीन ऋषियों से। ध्यान रखिएगा, प्राचीन ऋषियों से ज्ञान आया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये ऋषि लोग इस वैदिक या वेदों के रचयिता थे। उन्होंने कहीं ना कहीं वेदों में लिखी गई बातों को प्राप्त किया।
ठीक है। तो यहाँ पर इस स्लाइड में आपको सबसे बड़ी बात ध्यान रखना कि वैद जो वैदिक सभ्यता के जन्मदाता आर्य माने जाते हैं, उनका उल्लेख जो है तीन बार हुआ है ऋग्वेद में। तो देखिए, अभी मैं आपको वैदिक सभ्यता की जो शुरुआती बातें वही समझा रहा हूँ। फिर उसके बाद हम लोग ऋग्वैदिक समाज पढ़ेंगे, फिर उत्तर वैदिक काल पढ़ेंगे, उनकी सभ्यता, संस्कृति, कला जैसे सिंधु घाटी सभ्यता में पढ़ा वैसे सभी पढ़ेंगे। तो इसी इसी प्रकार कंटिन्यूटी बनाए रखिए ताकि Ancient history की समस्या सॉल्व हो जाए आपकी। चलिए, अब सवाल है कि जो हमें वैदिक साहित्य है जिसके माध्यम से हमें पूरा वेदों के बारे में जानकारी मिली, ये आया कहाँ से? देखिए, वैदिक साहित्य के दो स्रोत हैं, या two two source of Vedic civilization. एक है पुरातात्विक साक्ष्य और एक होता है साहित्यिक साक्ष्य। तो अगर साहित्यिक साक्ष्यों की बात करें, if you talk about literary evidence, तो हमें वैदिक साहित्य बहुत डेवलप दिखता है। इतना डेवलप दिखता है कि लगता है कि जिस समय के लोग, जैसे वैदिक सभ्यता आपको पता है ऋग्वैदिक काल से शुरू होती है, और ऋग्वैदिक काल कब से कब तक है वो मैंने बत, वो पिछले स्लाइड में बताया था कि 1500 से 1000 बीसी तक वैदिक ऋग्वैदिक काल है, फिर 1000 से 600 बीसी तक आपको उत्तर वैदिक काल आता है। तो जब वैदिक साहित्य का अध्ययन किया जाता है तो जब हम लिटरेरी सोर्स पे जाते हैं, when we talk about literary evidence we find something glorious. हम बहुत ही एक वैभवशाली सभ्यता को जैसे देख रहे हों। तो जब वैदिक साहित्य को, और लेकिन जब हम पुरातात्विक साक्ष्य पे जाते हैं, when we talk about archaeological fact, तो हमें थोड़ा सा व्यवहारिक चीज़ें बड़ी मिसमैच दिखती हैं। हाँ, वो अलग बात है कि वैदिक सभ्यता के पुरातात्विक साक्ष्य और साहित्यिक साक्ष्य दोनों उपलब्ध हैं, लेकिन ये कहा जाए कि पुरातात्विक साक्ष्य यानी जो आर्कियोलॉजिकल फैक्ट हैं और जो साहित्यिक साक्ष्य हैं दोनों में समानता नहीं है। जब आप पुरातात्विक साक्ष्य पर जाएंगे तो आपको कुछ और मिलेगा, आपको लगेगा कि इतनी डेवलप सभ्यता तो नहीं है जितना कि उनको वेदों में दिखाया गया है। हाँ, मैच करता है लेकिन पूरी तरह नहीं। इसीलिए जब हम वैदिक साहित्य को पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि जैसे ऋग्वेद की बात करूं, ऋग्वैदिक काल में लोग खेती करना नहीं जानते थे। खेती करना नहीं जानते थे, इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें खेती की बिल्कुल जानकारी नहीं थी। थोड़े बहुत तो खेती के प्रमाण मिले, ऋग्वैदिक काल में भी हल चलाने का उल्लेख है, लेकिन वो एक निर, वो एक मतलब उनके जीवन का आधार नहीं था, वो उनके जीवन का आधार नहीं था, उनके जीवन का आधार पशुपालन नहीं था। तो यहाँ से ये देखा गया कि जिस सभ्यता के लोग खेती करना ही नहीं जानते हैं, उतने डेवलप नहीं है, तो उस सभ्यता के लोग इतनी बड़ी बड़ी बातें कहाँ से लिख देंगे? जो साहित्यिक साक्ष्य थोड़ा उस समय से थोड़ा सा आगे की बात को भी बता जाते हैं। क्योंकि वेदों में आप पढ़ोगे तो बहुत कहीं कहीं साइंटिफिक व्याख्या है, कहीं कहीं कणों की व्याख्या है, कहीं कहीं अणु परमाणु की व्याख्या मिल जाती है। तो अब माना यह गया कि जो वैदिक साहित्य है ये उस समय के जो पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर यह माना गया कि ये वैदिक साहित्य लिखने वाला कोई पुरुष, कोई मतलब ह्यूमन बीइंग हो ही नहीं सकता था, वो अपौरुषेय है। इसीलिए वेदों को अपौरुषेय कह दिया गया। क्या अपौरुषेय का मतलब होता है? Not made by human being. ये ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा इसमें थोड़ा थोड़ा स्लाइड में टफ दिया है। तो वेदों का मतलब अपौरुषेय है, not made by human being. कि जो वैदिक साहित्य को आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि जो वैदिक साहित्य है इसको लिखने वाला कोई मनुष्य नहीं था, अपौरुषेय है, not made by human being. बताते हैं कि अब जैसे वेदों की बात की जाए तो वेद कहते हैं कि वैदिक साहित्य जो है सृष्टि के प्रारंभ में, जैसे इस जो हमारे वेद बताते हैं, सृष्टि के प्रारंभ में ब्रह्मा ने कुछ ऋषियों को को मंत्रों का ज्ञान दिया, ऋषियों ने उसे अपने शिष्यों को प्रदान किया। ठीक है, at the beginning of creation Brahma imparted the knowledge of mantras to their sages who imparted to their disciple and later this knowledge was preserved from generation to generation. Brahma imparted this knowledge to sages and sages imparted this knowledge to their disciple. कि ब्रह्मा ने ये ज्ञान ऋषियों को दिया, ऋषियों ने फिर अपने शिष्यों को दिया, और इस प्रकार ये एक से दूसरे में गया। लेकिन क्या लिख के नहीं, श्रुति के द्वारा, सुनने के द्वारा। श्रुति मतलब जिस समय मैं वेद की बात कर रहा हूं, इनको लिपिबद्ध यानी लिखा बाद में गया है, पहले ये एक से दूसरे में सुनने के माध्यम से पहुंचे। यानी ब्रह्मा ने ऋषियों को ज्ञान दिया, फिर ऋषियों ने अपने शिष्यों को ज्ञान दिया। लेकिन ये सारा ज्ञान श्रुति है, मतलब सुन करके, क्योंकि वैदिक सभ्यता में संस्कृत भाषा का उल्लेख है, लेकिन ये जो भाषा थी उसको लोग बोल करके पहुंचा है एक से दूसरे तक, क्योंकि उस समय कोई लिखा नहीं गया, इसको लिखा तो बाद में गया है। तो इसलिए ध्यान कि श्रुति, तो यहाँ पे दो बातें इंपॉर्टेंट समझ में आई कि वेद जो है अपौरुषेय है, not made by human being, और ये श्रुति पर आधारित है। श्रुति मतलब हमने आपको बताया, आपने किसी और को बताया, इस तरह से ये चला है। तो अभी तक के लेक्चर में मैंने आपको समझाने का प्रयास किया कि जिस वैदिक साहित्य को हम जिस हम जिस हम वैदिक कालीन समाज को पढ़ने जा रहे हैं, उसमें हम दोनों तथ्यों को देखेंगे, वैदिक साहित्य क्या कहते हैं, साहित्यिक साक्ष्य क्या है और पुरातात्विक साक्ष्य क्या है। लेकिन अब अब हम आगे बढ़ते हैं।
तो आगे बढ़ते हैं तो कुछ और भी आपको बातें मिलेंगी। जैसे हाँ, सवाल है इनका संकलन किसने किया? इनका संकलन जो है बताते हैं कृष्ण द्वैपायन व्यास ने किया था। हालांकि कुछ अगर आप व्यास समझेंगे तो, तो व्यास अपने आप में एक उपाधि है, बहुत से व्यास हुए, व्यास एक उपाधि है। तो इन वेदों का संकलन किसने किया? बताते हैं कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास ने किया था। वेद व्यास ने इनको संकलित किया, कंपाइल्ड किया। ठीक है, तो ये भी ऋषि थे जिन्होंने वेदों को कंपाइल्ड किया। फिर बताते हैं कि शतपथ ब्राह्मण में क्या कहा गया है कि तीनों वेदों की उत्पत्ति प्रजापति द्वारा की गई। प्रजापति को आप ब्रह्मा मान सकते हैं, प्रजापति मतलब ब्रह्मा से। तीनों वेदों की उत्पत्ति प्रजापति तो, तो यानी ब्रह्मा के आदेश से अग्नि द्वारा ऋग्वेद बना, वायु द्वारा ये यजुर्वेद बना, सूर्य द्वारा सामवेद बना। ये इसमें दिया गया शतपथ ब्राह्मण में। अभी समझेंगे कि शतपथ ब्राह्मण क्या होता है, अभी आगे हम लोग समझेंगे कि शतपथ ब्राह्मण क्या होता है। तो शतपथ ब्राह्मण एक ग्रंथ है, उसमें कहा गया कि ब्रह्मा ही जो है, यानी मैं जो प्रजापति जो है उनके द्वारा वेदों की रचना की गई। उन्होंने अग्नि द्वारा ऋग्वेद बनाया, वायु द्वारा यजुर्वेद की रचना तथा सूर्य द्वारा सामवेद की रचना की। ये किसमें लिखा है? शतपथ ब्राह्मण में। किसमें लिखा है ये? शतपथ ब्राह्मण में। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए वेदों की संख्या चार है, आपको सबसे पता है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। और यहां पर एक बात ध्यान देंगे, ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद को, यानी ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद को वेद त्रयी कहते हैं, ये ध्यान रखेंगे। Rigveda, Samaveda and Yajurveda are combinedly known as Trayi, but Atharvaveda is not included under the Trayi because Atharvaveda tells something else, something else which is totally mismatched from the three Vedas. मतलब जो अथर्ववेद है थोड़ा इन तीन वेदों से अलग है। आप कहोगे सर ये वेद त्रयी क्या होता है, ये त्रयी कैसे बन गए? चलिए आपने तो रट्टा मार लिया कि ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद को हम वेद त्रयी बोलते हैं, लेकिन सर ये त्रयी का मतलब क्या है, थोड़ा इसको टेक्निकली समझेंगे। देखो त्रयी का मतलब क्या होता है, जरा मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, देखो यहीं पर लिख देता हूँ। देखिए ऋग्वेद में क्या है, स्तुति है, सॉरी हाँ स्तुति है देवताओं की, देवताओं की प्रशंसा के बारे में मंत्र लिखे गए हैं, मंत्र है। और सामवेद में उन मंत्रों को क्या किया गया है, यानी कि देवताओं की स्तुति है, देवताओं की स्तुति है किसमें, ऋग्वेद में। और सामवेद में मंत्रों का गायन है, मंत्रों का गायन है।
और आप देखेंगे कि ऋग्वेद में, अथर्ववेद सॉरी यजुर्वेद में यज्ञ है, यज्ञ है। तो स्तुति है, गायन है, यज्ञ है, तो इन तीनों का एक तिकड़ी बन जाता है। यानी मंत्रों का गायन है सामवेद में, यज्ञ का उल्लेख है यजुर्वेद में, और स्तुति है ऋग्वेद में। तो इन तीनों की तिकड़ी बन जाती है, इसीलिए कहते हैं इसे वेद त्रयी। एक में गायन है, एक में मंत्र है, दूसरे में गायन है, तीसरे में क्या है, यज्ञ है। तो इन्हीं से बनता है त्रयी, इसी को हम लोग कहते हैं वेद त्रयी। चलिए तो समझ गए ना कि इन तीनों को मिला के ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद को वेद त्रयी कहा जाता है। ठीक है, बाकी पीपीटी आपके सामने हिंदी दोनों में आप पढ़ लेंगे, वही चीज़ें हैं। तो ये इंग्लिश मीडियम वालों की समस्या भी सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि आप जानते हैं कि Ancient History में एक प्रॉब्लम है, खासकर इंग्लिश मीडियम वालों के लिए, कि टोटल इंग्लिश में मिलना बहुत मुश्किल है। तो जो जो पीपीटी मैंने बनाई है ये आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि मैं समझा भी रहा हूँ, नीचे लिखा भी है, तो हिंदी माध्यम वाले समझ जाएंगे, बाकी इंग्लिश वालों को पूरा एक्सप्लेनेशन है, और जो मैं समझा रहा हूँ वही नीचे दिया है। तो इंग्लिश मीडियम वालों की भी ये समस्या सॉल्व हो जाएगी। बस मेरा यही कहना है कि कंटिन्यूटी के साथ बने रहिए। जीएस अपने आप में इतिहास भी थोड़ा लंबा, क्योंकि जब मैंने शुरू किया तो मैं अंत तक पढ़ाऊंगा, थोड़ा सा पेशेंस तो रखना पड़ेगा, क्योंकि चीज़ें एक दिन में नहीं हो सकती, वरना आसान तो मेरे लिए भी है, मैं आपके सामने सौ को पचास साठ क्वेश्चन ले आऊँ, हर दिन दस दस बारह बारह करके सॉल्व करा दूँ, तो भी एक तरीका है। लेकिन आज के समय में ये तरीका घिसा पीटा होता चला जा रहा है। आप कर भी सकते हैं, ज़रूरी है, लेकिन पहले आप सब्जेक्टिव नॉलेज को गेन कीजिए, क्योंकि सब्जेक्टिव नॉलेज से भाग रहे हैं लोग। और पेपर आप देख ही रहे हैं कि पेपर किस तरह से बन रहे हैं, क्योंकि अब सिर्फ ये जान लेना कि, कि किसी वेद में कितने मंत्र हैं, कितने सूक्त हैं, इससे काम नहीं चलेगा। आपको उस चैप्टर के बारे में थोड़ा सा सब्जेक्टिव नॉलेज होना चाहिए, और जब ये सब्जेक्टिव नॉलेज होगा तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करके करने में थोड़ी आसानी होगी। वरना ये सोचिए कि अगर आप सौ दो सौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव सॉल्व करके आप ये सोच रहे हैं कि एग्ज़ाम निकलेगा, तो अब वो समय चला गया, उस युग का अंत हो चुका है कि आप सौ दो सौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव सॉल्व करके सोचिए एग्ज़ाम निकल जाएगा। प्रैक्टिस ज़रूरी है, लेकिन प्रैक्टिस के पहले उस सब्जेक्ट का नॉलेज भी ज़रूरी है जो आप पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपने देखा कि what we called Ved Trayi, we don't include Atharvaveda in Ved Trayi because Atharvaveda tells something else which is totally mismatched from the other, from these three Vedas. ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये जो पीपीटी में लिखा आप इंग्लिश पढ़ ली, मैं जो बोल रहा हूँ वो वो वही लिखा हुआ है, ठीक है। अब आप अब आप देखिएगा, क्योंकि जो मेरी व्याख्या उसको ध्यान सुनिएगा। पीपीटी थोड़ा सा टेक्निकल लैंग्वेज, थोड़ा सा किताबी भाषा भी है ये, लेकिन जो मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान सुनिएगा, मैं इसको सिंप्लीफाई कर दे रहा हूँ। हाँ, तो पीपीटी वही बच्चे समझ पाएंगे जिन्होंने लेक्चर देखा होगा। बिना लेक्चर देखे आप पीपीटी को लेके पढ़ने बैठ जाएंगे तो नहीं समझ में आएगी, ठीक है। चलिए, तो जैसे मैंने बताया कि देखिए इसमें आपको ये समझना है कि ऋग्वेद में क्या है स्तुति, सामवेद में क्या है गायन, और यजुर्वेद में क्या है यज्ञ, ठीक है। तो यहां पर आप ध्यान देंगे कि जो गायन, यज्ञ और स्तुति, इन्हीं को मिला के बन गया क्या, वेद त्रयी, ठीक है। इन्हें ही वेदों की त्रिमूर्ति कहते हैं। सभी चार वेदों में सबसे छोटा कौन सा है? अथर्ववेद सबसे छोटा है। और जब वेद त्रयी बनाया गया, पेश किया गया, तब यह मौजूद नहीं था। यानी वेद त्रयी means trinity of Vedas. Atharvaveda is the smallest of all four Vedas and did not exist when Vedatrayi was introduced. जब वेदत्रयी इंट्रोड्यूस किया गया था तो अथर्ववेद नहीं था, इसीलिए इसको वेदत्रयी में हम शामिल, क्योंकि अथर्ववेद तो आपको पता है सबसे लास्ट में बना है, सबसे बा, बाद में लिखा गया, सबसे बाद में इसकी इसको कंपाइल किया गया, तो उस समय ये था ही नहीं, तो इसीलिए वेदत्रयी में शामिल नहीं है। तो मतलब क्या है कि प्रेज, प्रेज किसमें है? ऋग्वेद। सिंगिंग किसमें है? सामवेद। यज्ञ किसमें है? यजुर्वेद। तो praise, singing, praise, singing and यज्ञ, यज्ञ मतलब सेक्रीफाइस, इन तीनों को मिला के बनता है वेद त्रयी, जिसे आप ट्रिनिटी कह सकते हैं, ठीक है। और अथर्ववेद को शामिल हम लोग नहीं करते हैं किसमें? वेद त्रयी में। चलिए अब आ, अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपने क्या समझा, वेद त्रयी क्या है, उसमें कौन आते हैं। और पिछले दो लेक्चरों में आपने, अभी पिछले दो स्लाइड में आपने समझा कि साम क्या नाम है, ये जो आर्य, आर्य के बारे में समझा कि आर्य का उल्लेख कितनी बार है, वेदों की रचना किसने किया है। तो थोड़ा सा मेन मेन पॉइंट को ध्यान में रखेंगे। चलिए अब फिर आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, हाँ, अब देखिए वेद क्या हैं, ये तो आपको पता है चार हैं, लेकिन इन वेदों को डिफाइन करने के लिए ग्रंथ लिखे गए। हर वेद के चार पार्ट हैं। इन चार पार्टों को संहिता बोलते हैं, ब्राह्मण बोलते हैं, अरण्यक बोलते हैं, अरण्यक बोलते हैं और उपनिषद बोलते हैं। यानी every Veda has four part, Samhita, Brahman, Aranyaka और उपनिषद। ये ब्राह्मण, मैं ये वर्ण वाले ब्राह्मण की बात नहीं कर रहा हूँ, वो वर्ण व्यवस्था वाला ब्राह्मण नहीं है, ये ब्राह्मण एक ग्रंथ है।
तो हर वेद के चार भाग हैं, संहिता, ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद। यानी कि ये ऋग्वेद का अपनी संहिता है, अपना ब्राह्मण है, अपना अरण्यक है, अपना उपनिषद है। यजुर्वेद की अपनी संहिता है, ब्राह्मण है, अरण्यक है, उपनिषद है। तो हर वेद का अपना अपना संहिता, ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद है। But the question is, but but the question arise, what is the meaning of Samhita, Brahman, Aranyak, Upanishad? ये पार्ट है। तो मैं फिर बोल रहा हूँ, हर वेद का अपना ब्राह्मण है, अपना अरण्यक है और अपना उपनिषद है। लेकिन सवाल ये उठता है, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद है क्या? चलिए इसको हम समझते हैं। देखिए, पहले हम बात करते हैं संहिता क्या है। संहिता क्या है? वेदों का जो सबसे इनिशियल पार्ट है, जो वेदों का प्रारंभिक भाग है, उसी को संहिता कहा है। ये ध्यान रखेंगे। The initial part of the Veda is called Samhita. और इसमें है क्या? इसमें वेद, ये इसमें वेदों का मंत्र दिया हुआ है, संहिता। इस संहिता जो है वेदों का प्रारंभिक भाग है जिसमें मंत्र दिया हुआ है। यानी ऋग्वेद की जब आप संहिता पढ़ेंगे तो उसमें सारे ऋग्वेद के मंत्र आपको मिल जाएंगे। तो वही वेदों का प्रारंभिक भाग है, क्योंकि जो वेद में है मंत्र हैं और उन्हीं मंत्रों को सही से समझाने के लिए ये बाद में ये, ये सब ग्रंथ बनाए गए हैं। जब आप वेदों का पहला भाग पढ़ेंगे तो उसमें आपको मंत्र मिलेंगे। When you study the first part of Ved, you find a mantra only, nothing else. और संहिता को पढ़ के बहुत मुश्किल है समझाना, है ना? Because a normal person can not describe the Samhita, because the statements of of Vedas beyond the description, वो हमारे वर्णन से परे की बात हो जाती है। तो उसको समझाने के लिए आप समझेंगे पुरोहित लाए गए, वो आगे हम समझेंगे। तो वेदों का जो प्रारंभिक भाग होता है वही संहिता है जिसमें मंत्र लिखे गए हैं। तो सिंपल सी बात रखेंगे कि संहिता क्या है, वेदों का वो इनिशियल पार्ट है जिसमें मंत्र लिखे गए हैं। अब सवाल उन मंत्रों को समझेगा कैसे, कौन, हु विल एक्सप्लेन? क्योंकि मैंने कहा it is very difficult to describe the meaning, the meaning behind the mantras. हर मंत्र के पीछे की मीनिंग को समझाना बहुत मुश्किल काम था। तो समान तरीके से समान व्यक्ति के लिए वो बड़ी बात है, वो समझ। तो इसीलिए आप देखेंगे ब्राह्मण ग्रंथ बनाए गए। ब्राह्मण ग्रंथ में क्या है? मंत्रों द्वारा यज्ञ की व्याख्या करना। ब्राह्मण ग्रंथ किसमें है, किसमें है ये देखेंगे प्रोज में लिखे गए, मतलब गद्य, गद्य मतलब प्रोज में लिखे गए हैं। इसमें यज्ञ करने वालों के लिए निर्देश है, कर्मकांड अनुष्ठानी रिचुअल्स हैं। तो ब्राह्मण ग्रंथ में क्या है? मंत्रों द्वारा यज्ञों की व्याख्या करना है। ब्राह्मण ग्रंथ में मंत्र द्वारा यज्ञों की व्याख्या करना, और ये किसमें है? ये प्रोज में लिखे गए हैं। इसमें यज्ञ करने वालों के लिए कर्म, जो जो भी लोग यज्ञ करेंगे और कर्मकांड करेंगे, वो यज्ञ और कर्मकांड कैसे करेंगे, इसका उल्लेख ब्राह्मण ग्रंथों में किया गया है। या आप यूँ समझिए, ब्राह्मण ग्रंथों में मंत्र द्वारा यज्ञों की व्याख्या करना है कि जो यज्ञ किए जा रहे हैं उसका क्या मतलब है। आप जब मंत्र पढ़ रहे हो और यज्ञ कर रहे हो तो उसका क्या मतलब है। या यूँ समझो कि सही मायने में वेदों को थोड़ा सिंप्लीफाई किया गया है कि भैया आप जो मंत्र पढ़ रहे जो यज्ञ कर रहे हो उसका क्या मतलब है। तो ये ब्राह्मण ग्रंथ में लिखा गया है। तो ब्राह्मण ग्रंथों में क्या कर्मकांड और अनुष्ठानों का वर्णन है। जो भी आप मंत्र पढ़ रहे हो और मंत्र पढ़ते समय जो भी कर्मकांड या अनुष्ठान कर रहे हो उसका क्या मतलब है, ये ब्राह्मण ग्रंथ में बताया गया है। ठीक है, तो ब्राह्मण ग्रंथ क्या करते हैं, कर्म कांड और अनुष्ठानों की व्याख्या करते हैं, यानी they describe the rituals and ceremonies. इसको ध्यान रखेंगे। ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। अब आपने समझा हर वेद का संहिता है। संहिता क्या है, उसका इनिशियल पार्ट है जिसमें मंत्र हैं, और फिर उन मंत्रों के द्वारा जो कर्मकांड अनुष्ठान किए जाते हैं, यज्ञ किए जाते हैं, उसकी व्याख्या किसमें है, ब्राह्मण ग्रंथ में है। ठीक है, देखिए चैप्टर को पढ़ने से पहले ये सब जान लीजिए, ताकि आगे जब मैं पढ़ाऊंगा वैदिक समाज और सभ्यता, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बनते रहते हैं, तो आप ये ध्यान रखेंगे। क्योंकि पहले हम चैप्टर पे, हम पहले ऋग्वेद में क्या है, यजुर्वेद में क्या, उसको जानने से पहले इन सब चीज़ों को जानना पड़ेगा। अब चलिए, हाँ, अब अरण्यक आता है। देखो अरण्य मतलब क्या है, अरण्य का मतलब होता है, आप समझोगे अरण्य का, वैसे अगर आप मतलब निकालोगे हिंदी में तो अरण्य का मतलब जंगल होता है। अरण्य का मतलब जंगल होता है। इसमें क्या है, अब जैसे जंगल में जा करके चिंतन किया गया तो वो उसमें जो प्राप्त हुआ वो अरण्य है। इसमें दर्शन और ज्ञान की बातें हैं, दर्शन और ज्ञान की बातें हैं लिखी हुई हैं। ठीक है, अरण्य क्या है, बाकी अभी आपने देखा ब्राह्मण में कर्मकांड अनुष्ठानों की व्याख्या है, संहिता में मंत्र है। अरण्यक में कुछ दार्शनिक बातें हैं, फिलोसफिकल बातें हैं, ज्ञान की बातें हैं जो ऋषि मुनियों को ध्यान में प्राप्त हुआ। ठीक है, चिंतन से प्राप्त हुआ ये, या ये या आप, आप चिंतन कह सकते हैं, फिलोसफिकल चीजें हैं। क्योंकि देखो वेद का कई पार्ट हैं। संहिता में आप मंत्र समझोगे, ब्राह्मण ग्रंथ में कर्मकांड अनुष्ठान की व्याख्या है कि कोई कर्मकांड अनुष्ठान क्यों किए जा रहे हैं, और अरण्यक में आप समझोगे वो बातें हैं जिनका संबंध फिलॉसफी से है, कर्मकांड से नहीं है।
और लास्ट में आएगा उपनिषद। उपनिषद क्या है? ये वेदों का कंक्लूजन है। मैं बोल रहा हूं ध्यान से, Upanishad are the conclusion of Vedas, है ना। मतलब जब आप अंत में इसमें किसकी बातें हैं, उपनिषद में आप समझोगे कि इसी में आपको समझ में आएगा कि मनुष्य का को अपने जीवन का वास्तविक ज्ञान हो, वही वही जान सके कि उसका जन्म किस उद्देश्य से हुआ। जैसे आप देखिए कि अंत में हर हर चीज का एक कंक्लूजन होता है। आपने एक चीज सुनी होगी कि every subject has a philosophy. Her subject का अंत फिलॉसफी पे होता है, चाहे वो साइंस हो, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे वो मैथ हो। Where the science ends philosophy starts. जहां पर विज्ञान का अंत होता है, दर्शन की शुरुआत होती है। अगर हर आप किसी भी सब्जेक्ट के गहराई में जाओगे तो अंत में आप दार्शनिक हो जाओगे। इसीलिए बड़े बड़े वैज्ञानिक भी दार्शनिक बन गए, अरस्तु प्लूटो भी दार्शनिक थे। तो आप जब वेदों को, तो उसी वेदों का उपनिषद क्या है? उपनिषद वही है, उस दर्शन को समझाया गया है कि आप जो भी कुछ कर्मकांड कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, अंत में आपका लक्ष्य वही है कि आपको अपना वास्तविक ज्ञान हो सके। ठीक है, तो ये एक स्टेज है। उपनिषद तक पहुंचने से पहले कर्मकांड मंत्रों को जानना पड़ेगा। हाँ, लेकिन ये वेद कहते हैं, वरना लेकिन अगर आप वैसे समझोगे तो भगवान बुद्ध, महावीर स्वामी ने शायद उपनिषद को समझने का प्रयास किया। वो किसी कर्मकांड पे नहीं गए, वो सीधा उपनिषद पे पहुंच गए। आत्मज्ञान, हालांकि भगवान बुद्ध ने आत्मा के बारे में कुछ नहीं बोला है, महावीर स्वामी ने भी एक तरह से देखा जाए ईश्वर या आत्मा की व्याख्या नहीं की, लेकिन सबने अनुसंधान किया, कुछ ना कुछ प्राप्त किया। ठीक है, वरना अगर कुछ नहीं होता तो ना महावीर स्वामी को आंख मूंदने की जरूरत थी और ना भगवान बुद्ध को घर छोड़ने की जरूरत थी। तो there is something else which is spiritual. आप आध्यात्मिक जगत को अस्वीकार नहीं कर सकते। अगर ना ही ईश्वर होता, ना भगवान है, ना ही आत्मा है, तो किसी को जंगल में जाकर के तपस्या करने की जरूरत नहीं थी। हाँ, रियलिटी क्या है वो हम आप डिस्क्लोज नहीं कर सकते। Spirituality is a matter of research, ये अनुसंधान का विषय है। तो अंत में उपनिषद क्या है, वो यही बताता है कि आत्मज्ञान क्या है। आप ये इन वेदों को पढ़ने के बाद आप किस निष्कर्ष पे पहुंचे हैं, ठीक है। इसलिए उपनिषद जो है वो वेदों का निष्कर्ष है पूरा, ठीक है। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। तो ब्रह्म विद्या की प्राप्ति के लिए शिष्य को गुरु के पास बैठाना, यानी ब्रह्म विद्या, जैसे आप चाहे आप शंकराचार्य की थ्योरी पढ़ लो, शंकराचार्य की थ्योरी अद्वैतवाद है, उन्होंने भी अंत में यही बोल दिया, ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, सारा जगत एक भ्रम है, ब्रह्म ही सत्य है।
चाहे वो रामानुजम का द्वैता द्वैता द्वैतवाद हो, तो सबने अपने अपने तरीके से कुछ सेल्फ रियलाइजेशन किया है। चाहे वो महावीर स्वामी हो, चाहे भगवान बुद्ध हो, सबने सेल्फ रियलाइजेशन किया। इसलिए ध्यान रखिए, the aim of every religion, either Islam, either Hindu, either Christian, the aim of every religion is the self realization. और शायद आपको विश्वास ना हो तो आप गीता में उठा के, गीता में भी लिखा हुआ है कि अपने द्वारा अपना उद्धार करो। वो किसी पुजारी के पास या किसी संत के पास जाने की बात नहीं करते, कहते अपने द्वारा अपना उद्धार करो, खुद समझो क्या है ये दर्शन। भगवान बुद्ध ने, महावीर स्वामी ने या कृष्ण ने, सबने इसी का मैसेज किया है कि भैया सेल्फ रियलाइज करो। तो हर धर्म का अंत में अंत जाके सेल्फ रियलाइजेशन पे होता है। तो इसीलिए आप देखोगे उपनिषद में वो बातें हैं जिनका संबंध किससे है, सेल्फ रियलाइजेशन से है, ब्रह्म विद्या से है। ठीक है, तो मैंने आपको ये समझाने का प्रयास किया। अब आपको बताना है कि सबसे आसान सवाल है कि कुल कितने उपनिषद हैं, ये आपको बताना है। सबसे आसान सवाल है, इन उपनिषदों की संख्या कितनी है, ये आपको बताना है। मैं कमेंट बॉक्स में सबका आंसर जरूर देखता हूं। ठीक है, तो अब तक मैंने क्या समझाया, वेद क्या है, वेदत्रयी क्या है, संहिता क्या है, ब्राह्मण क्या है, अरण्यक क्या है, उपनिषद क्या है। थोड़ा टफ पार्ट है Ancient History का, तो इसलिए बहुत आराम से समझते चलिएगा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो अब तो आगे खत्म हो गया, कुछ है नहीं, सन्नाटा है। तो सन्नाटा है तो मैं बता दूं, अब हम थोड़ा आर्यों की बात करेंगे। आर्य लोग कहां से आए थे? देखिए, आर्य लोग तो आपको मैंने बताया मैक्स मुलर की बात मानी जाती है, सब ये मध्य एशिया, आप लोग को मध्य एशिया ही ध्यान रखना है, बाकी उस पर बहुत सारे there are lot of dispute regarding the arrival of Aryans, तो आप डिस्प्यूट पे मत जाइएगा क्योंकि आपको हिस्ट्री का शोध नहीं करना है। तो मैक्स मुलर की बातों को ध्यान रखेंगे। सवाल है आर्य लोग आए किस क्षेत्र में थे? आर्य लोग आए थे सप्त सैंधव वाले क्षेत्र में। सप्त सैंधव, ये थोड़ा ध्यान रखेंगे, आर्य लोग सप्त सैंधव वाले क्षेत्र में आए थे। सप्त सैंधव क्या है? ये सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज, यानी शुरुआत में वो यहीं पे आए। एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज। एक दो तीन चार पाँच छः, एक नदी और छूट रही है।
सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज, ये इन्हीं का सरस्वती, हाँ वेरी गुड, सरस्वती। कौन सी? सरस्वती, जो कि अब लुप्त हो चुकी है। ये सात नदियों का इलाका था, इसी में आर्य आके सबसे पहले बसे, इसीलिए इसको सप्त सैंधव कहा जाता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, आर्य यहीं आके बसे, इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं सप्त सैंधव। ठीक है, जिसमें से आप मुझे बता, जैसे आप जानते हैं चिनाब नदी कहाँ से निकलती है, ये बड़ा लाचा दर्रे से निकलती है, कहाँ से? हिमाचल प्रदेश। रावी और ब्यास आपको पता है, ज्योग्राफी पढ़े होंगे, रोहतांग दर्रे से निकलती है। झेलम पता है जम्मू कश्मीर में शेषनाग झील के पास एक और झील है, वहीं से निकलती है। आप कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे कि झेलम नदी जो है किस झील से निकलती है, यह आपके लिए है। बाकी चिनाब कहाँ से निकलती है? बड़ा लाचा दर्रे से। हाँ, सतलज कहाँ से निकलती है? मानसरोवर झील के पास राकस ताल है। आसान से क्वेश्चन है। तो ये सात नदियों का जो क्षेत्र है, सिंधु और उसकी सहायक नदियां मिलाकर के, यही आर्यों का मूल क्षेत्र था। इसीलिए आप जब पढ़ते हो तो आप जानते हो कि आर्य कहाँ से आए थे? मध्य एशिया से, जो कि मैक्स मुलर ने कहा। और ये सप्त सैंधव वाला एरिया था। सप्त सैंधव क्या? वो सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज और सरस्वती। ठीक है, तो इस प्रकार से मैंने अब अब हम धीमे धीमे बढ़ेंगे ऋग्वैदिक काल की तरफ। तो मैंने अभी तक आपको समझाया ये, हाँ, अब अब क्या है, अब हम देखेंगे कि ऋग्वेद के ब्राह्मण का क्या नाम है, ऋग्वेद के अरण्यक का क्या नाम है, ऋग्वेद के उपनिषद, क्योंकि हर ब्राह्मण का अपना अरण्यक और अपना उपनिषद है, हम उनके नाम पढ़ेंगे कौन कौन से हैं, तो जिनको मैं अपने अगले क्लास में डिस्कस करूंगा। और अगले क्लास से हम धीमे धीमे वैदिक सभ्यता के गहराई में चलेंगे, क्योंकि अभी हमको समझना है कि हर वेद में क्या क्या है, क्या क्या बात है, क्योंकि उसके बाद बस हमको बताना होगा वैदिक समाज क्या था, संस्कृति कैसी थी, उस समय के लोग कैसे थे, बस। तो अभी तो फैक्चुअल चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई है। तो अब आज पढ़ाई गई बातों को आप नोट कर लेंगे और इस तरह से Ancient History का लेक्चर चलता रहेगा जब तक कि पूरी तरह से Ancient History मैं ख़त्म ना कर दूं। ठीक है, तो पेशेंस के साथ पढ़ते रहिए और नोट करते रहिएगा। और अगले और अगला जो मेरा सीरीज होगा वो ज्ञान गंगा वाला आएगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता पूरा रिवाइज कर लीजिए, वैदिक सभ्यता पढ़ते रहिए, और जल्द ही, ही मैं सिंधु घाटी सभ्यता पर भी एक लाइव टेस्ट लूँगा। लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आप सारे लेक्चर को ध्यान से पढ़ के देख रहे होंगे पेशेंस के साथ। मैं फिर कह रहा हूं पेशेंस के साथ, जल्दीबाजी में नहीं, क्योंकि मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ ना कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ। ठीक है, ओके, तो मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में। धन्यवाद। जय सियाराम, जय हनुमान, जय हिंद, जय भीम, जय भारत। धन्यवाद।